नमस्कार दोस्ते एक बार फिर से स्वागए थे मेरे चैनल में इस्टाइमडी पर आज हम बात करेंगे सामसंग के यूरिवर्सल रिमोट के बारे में तो जी हाँ जिन भी कस्टमर्स के पास या फिर जो भी मेरे दोस्त भाई जो वीवर्स देख रहें ये वीडियो आपके प आपको बात करेंगे आपको वीजोली बताऊंगा कि आप अपने इस पीवी के यूणिवर्सल रिमोट से कैसे आप सारे डिवाइस को काफी असानी से कंट्रोल कर सकते हैं तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अपने भाई को अगर आप सपोर्ट करना चाते हैं तो प्रट करते हैं जो लोग चानल पर नहीं है तो चनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें तो चली शुरू करते हैं इस्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको दिखाते हैं यह रिमोट है जैसा कि आप सभी के पास होगा और रिमोट में जो बीच वाल बटन आपको देख रहा यहां पे औपने अपशं आएका स्टार्ट में ओके करना है जो यूझण इंटरफीस होगा वो कुछ इस तरह से होगा तो यहां पर आप क्या प्रत्र ग। अपने और पास ब्रांड Mart का यहां पर जो यहां पर सारे जो भी आपके पास brand का जो setup box होता है वो यहाँ पे सारे brand का दिखता है तो जैसा कि मेरे पास ATL का लगा हुआ है तो ATL में जाकर कि मैंने okay किया फिर वहाँ पे आपका जो setup box है वो कौन से HTY ports में वो यहाँ पे swap होता है तो यहाँ पे आपको जो दिख रहा है वहाँ पे आपको okay करना है और यहाँ पे simple बूला जा रहा है कि channel up करें आप तो आप जैसा कि आप देख रहो कि remote में जो buttons होता है ना राइट साइड बे channel up करने के लिए channel up करें और yes करें उसके बाद done करें यह आपका जो universal remote है यह setup box से पूरी तरह से complete pair हो चुका है अब अगर आप जा करके try करेंगे ना यारि कि आप अगर setup box आपके सामने है तो आप अगर channel up down करोगे तो definitely channel change होगा आप वहाँ पे थोड़ा सा चेक करके देखो definitely change हो रहा होगा आपके घर पे अगर आपका ऐसा है तो यहां से आप चाहो तो फिर से मैं एक बाप को दिखा दिता हूँ पहले मैं आप पर delete कर दिता हूँ फिर से delete करने के बाद same process है यानि कि cable है तो cable में ही जाना है मेरे को TV directly में जाना है और TV directly जाने के बाद भी मिल जाता है जो reliance का भी जियो कर आ रहा ना fiber वो भी box को आप control कर सकते हो इस remote के थुरू तो सारा का सारा आपको सारे brand का option इसमें मिल जाता है control करने के लिए तो फिलाल मेरे पास atl है तो मैं फिर से इसमें atl ही pair करता हूँ तो atl में जाकर के मेरे को फिर से okay करना होगा और atl में okay करने के बाद आप अगर कोई ऐसा brand है आपके पास जो यहां पर नहीं मिल रहा है तो आप चाहो तो वहां पर जाकर करके आप search करके type भी कर सकते हो तो जैसा कि मेरे पास already atl का तो मैं फिर से आपको दिखा रहा हूँ hdmi1 में मेरा ports लगा हुआ है जो atl का जो box है वहां पर okay किया मैंने और यह मेरे को फिर से बूला जा रहा है channel आप या down करने के लिए तो मैं channel up करता हूँ और यहां पर पूछा जा रहा did the channel change yes तो आप yes करोगे definitely आपके जो setup box सामें रखा हुआ होगा channel change हो जाएगा और यह आपका tv complete tv का remote जो है वो setup box से pair हो गया है अब आप अपने इस remote से सारे कुछ control कर सकते हो अपने आप सभी के doubts और जो भी confusion होगा इस features related आपका confusion वो दूर हो गया होगा बट अगर फिर भी इस remote related या फिर किसी और तरह का किसी भी तरह का query है आपके पास तो पूछे मेरे से comment section में चाहो तो मेरे को आप Instagram में follow कर सकते हो यहाँ पे भी आप मेरे से कुछ भी question हो कुछ भी query है आप मेरे से पूछे मैं कोसिस करूँगा आपके साही सवाल को जवाब देनी के लिए और इसी तरह अपना प्यारों support दिखाते रहे जल्दी मिलते हैं निक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद